हेलो, आज हम लोग Microsoft Word के कुछ ट्रिक्स के बारे में जामते हैं इसके लिए सबसे पहले हम लोग font के size को थोड़ा बड़ा कर लेते हैं यहाँ पर मैंने 36 font size बना दिया है अब इसके बाद हम लोग एक on screen keyboard को open करते हैं सबसे पहले start button पर जाते हैं जाने के बाद all programs, all programs के बाद accessories, accessories के बाद ease of access और उसके बाद on screen keyboard इस तरह से on screen keyboard यहाँ पर आ जाता है इसको थोड़ा नीचे रख लोते हैं इसके बाद हम कुछ tricks को दिखाते हैं trick number one यहाँ पर screen पर हम यहाँ पर दिखाते हैं कि जब हम लोग तीन बार इस तरह से hyphen तीन बार दवाते हैं पहले cursor यहाँ पर है देने के बाद इंटर की दवाते हैं तो यह उससे भी मोटा लाइन हो जाता है इसके बाद हम लोग तीन नंबर बढ़ाते हैं तीन नंबर में shift और फिर हैस फिर हम लोग दवाते हैं shift और यह hash फिर shift और hash दवाने के बाद यह इंटर की दवाते हैं दवाने पर इसको हम लोग on screen यह बाला इसको हम लोग उपर ले जाते हैं keyboard को यहां पर देखते हैं कि इस तरह का line हो जाता है इसके बाद हम लोग आ रहे हैं चौथे नंबर पर चौथे नंबर पर हम लोग करते हैं यहां पर शिप्ट और यह एक बार शिप्ट दो बार शिप्ट और यह तीन बार फिर इसको इंटर दबाते हैं इस तरह का मेरा आ जाता है इसके बाद कि पाथवान में आते हैं कि इक्वल टू एक बार दो बार तीन बार दबा के फिर हम लोग इंटर की दबाते हैं दबाने पर यह इस तरह के लाइन आ जाते हैं डबल लाइन इसके बाद हम लोग देखते हैं कि किस तरह से shift प्लस उसके बाद कुछ से हाइफेन दे देते हैं एक दो तीन चार पांट छेशाट आट नो दस फिर हम लोग प्लस इस शिफ्ट प्लस फिर एक दो तीन चार पांट छेशाट आट नो दस फिर shift प्लस दवा के जब हम इंटर दवाते हैं एक टेबल के फॉर्म आ जाता है अगर हम इसके बाद करसर को ले जाके फिर इंटर की दवा देते हैं तो यह इस तरह से टेबल बन जाता है कि इसके बाद हम लोग में सात्मा ट्रिक देखते हैं कि सात्मा ट्रिक के लिए के कर्सर यहां ले आए हैं लाने के बाद हम लोग सीप्ट और यह कॉलोंग दबाके और फिर ब्रेकट बंद कर देते हैं तो यह स्माइली फेस हो जाता है Shipt फिर ब्रैकेट को बंद कर देते हैं तो यह copyright का sign हो जाता है फिर हम लोग shift ब्रैकेट बंद करते हैं उसके अंदर R लिखते हैं लिखके shift ब्रैकेट को बंद करते हैं तो यह R आ जाता है फिर हम लोग ब्रैकेट को open करते हैं और दीतर T और M देके ब्रैकेट को close करते हैं करने पर यह इस तरह का trademark का अब आते हैं 12 नंबर ट्रीक है इसके लिए पहले shift और यह लेस दन उसके बाद हाइफिन हाइफिन देने पर इस तरह का शाइन फिर shift हाइफिन हाइफिन अब को बैक स्पेस बैक स्पेस बैक स्पेस हाइफिन हाइफिन देने के बाद shift इस तरह का शाइन देता है और उसके बाद equal to का शाइन देते हैं equal to equal to shift यह greater than और फिर ए लेस दन shift less than लेने के बाद फिर equal to equal to इस तरह का और इसके बाद हम फिर देखते हैं shift यह उसके बाद equal to शाइन देखे फिर यह इसके बाद backspace मेटा देते हैं shift यह तो इस तरह का शाइन आते हैं thank you